हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में टॉप फाइव सबसे ज़्यादा बिकने वाली मिनी पिकअप्स के बारे में। इन गाड़ियों को लोग इसीलिए पसंद करते हैं, ये पांचों गाड़ियां आपको काफ़ी कम कीमत में मिल जाती हैं। साथ में इन गाड़ियों का माइलेज भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है, पेलोड भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। आज हम आपको इन गाड़ियों की कीमत तो बताएंगे, साथ में माइलेज भी बताएंगे, पेलोड कैपेसिटी भी बताएंगे, इंजन के बारे में भी बताने वाले हैं और लोड बॉडी यानी कि डाले की लंबाई और चौड़ाई के बारे में भी बताने वाले हैं। तो चलिए बिना देर गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे tata ace gold की। इस गाड़ी को भी लोगों ने खूब पसंद किया है। tata ace gold में आपको तीन वेरिएंट्स मिलते हैं, पेट्रोल वेरिएंट, डीजल वेरिएंट और सीएनजी वेरिएंट। इस गाड़ी में आपको इंजन मिलता है टू सिलेंडर इनलैंड 702 सीसी का direct injection B S six engine. इस गाड़ी में आपको गियर बॉक्स मिलता है four speed manual gear box diesel variant में मिलेगा और पेट्रोल वेरिएंट में five speed manual gear box मिलेगा। अगर बात करें माइलेज की तो आपको दोनों ही वेरिएंट्स में यानी कि पेट्रोल और डीजल में 18 से 19 के एम पी एल का माइलेज मिलेगा। लोड बॉडी यानी कि डाले की लंबाई की बात करें तो आपको लंबाई मिलती है सात फीट दो इंच की और चौड़ाई मिलती है चार फीट नौ इंच की। ये लोड बॉडी आपको दोनों ही वेरिएंट्स में मिलेगी, पेट्रोल एंड डीजल में। पेलोड कैपेसिटी की बात करें तो आपको मिल जाती है 750 केजी की। पेट्रोल वेरिएंट में भी आपको 750 केजी का पेलोड मिलेगा और डीजल वेरिएंट में भी आपको 750 केजी का पेलोड मिलता है। तो चलिए लास्ट में अब बात कर लेते हैं कीमत की। तो आपको tata ace gold की जो कीमत स्टार्ट होती है बी एस सिक्स में चार लाख इकतालीस हज़ार से स्टार्ट होती है और जाती है पाँच लाख सैंतालीस हज़ार रुपये तक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं अगली गाड़ी की। तो आपकी अगली गाड़ी है mahindra jeeto प्लस। इस गाड़ी को भी लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। अगर आप चाहते हो mahindra jeeto plus petrol variant का एक फुल डिटेल वीडियो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। जीतो प्लस में आपको इंजन मिलता है single cylinder DI water cooled 670 CC का बी एस सिक्स इंजन। ये डीजल इंजन रहता है। इस गाड़ी में आपको गियर बॉक्स मिलता है four speed manual gear box. Mileage की बात करें तो आपको माइलेज मिल जाता है जीतो प्लस में 28 से 29 के एम पी एल का। अगर बात करें इस गाड़ी की लोड बॉडी की तो आपको लंबाई मिल जाती है सात फीट पाँच इंच की और चौड़ाई मिल जाती है चार फीट एक इंच की और वहीं पे पेलोड आपको मिल जाता है 715 केजी का।
दोस्तों, अगर मैं बात करूं इस गाड़ी की कीमत की तो ये गाड़ी आपको मिल जाती है तीन लाख पिचासी हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है और जाती है चार लाख चालीस हज़ार रुपये तक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं अगली गाड़ी की, यानी कि गाड़ी नंबर तीन की। तो आपकी नंबर तीन पर आती है Maruti Suzuki super carry B S six. ये गाड़ी आपको दो वेरिएंट्स में मिलती है, petrol and C N G variant. Super carry में आपको इंजन मिलता है four cylinder inline one point two litre का, यानी कि ग्यारह सौ छियानवे सी सी का multi point fuel injection B S six petrol engine इसमें आपको मिलता है। अगर बात करें गियर बॉक्स की तो आप में इसमें मिलता है five speed manual gear box. Load body यानी कि डाले की लंबाई की बात करें तो आपको लोड बॉडी की लंबाई मिल जाती है सात फीट दो इंच की और चौड़ाई मिल जाती है चार फीट नौ इंच की। और इस गाड़ी में आपको पेलोड मिल जाता है सात सौ चालीस के जी का। वहीं पे Maruti Suzuki super carry B S six में पेट्रोल वेरिएंट की जो कीमत रहती है वो आपको मिल जाती है चार लाख पचास हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है, पाँच लाख रुपये तक ये जाती है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं गाड़ी नंबर चार की। तो आपकी नंबर चार पे आती है mahindra supro maxi truck B S six. इस गाड़ी को भी लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। ये गाड़ी आपको सड़कों पर खूब देखने को मिल जाएगी। ये गाड़ी आपको डीजल वेरिएंट में मिलती है और इस गाड़ी में आपको दो वेरिएंट मिलते हैं। पहला है सुप्रो मिनि ट्रक और दूसरा मिलता है सुप्रो मैक्सी ट्रक। इस गाड़ी में आपको इंजन मिलता है टू सिलेंडर 909 सीसी का direct injection diesel B S six engine. Gear box की बात करें तो आपको सुप्रो मिनि ट्रक में आपको मिल जाता है four speed manual gear box और सुप्रो मैक्सी ट्रक में मिल जाता है आपको five speed manual gear box. Mileage की बात करें तो सुप्रो मिनि ट्रक का माइलेज आपको तेईस से चौबीस के एम पी एल का माइलेज मिल जाता है और सुप्रो मैक्सी ट्रक का माइलेज आपको इक्कीस point nine four K M P L मिल जाता है। अगर बात करें लोड बॉडी की लंबाई और चौड़ाई की तो आपको सुप्रो मिनि ट्रक के लोड बॉडी की लंबाई मिल जाती है सात फीट पाँच इंच की और चौड़ाई मिल जाती है पाँच फीट की और पेलोड मिल जाता है आपको नौ सौ के जी का। वहीं पे सुप्रो मैक्सी ट्रक की लोड बॉडी की बात करें तो आपको सुप्री मैक्सी ट्रक में लोड लंबाई मिल जाती है आठ फीट दो इंच की और चौड़ाई मिल जाती है पाँच फीट की और पेलोड मिल जाता है एक हज़ार के जी का। वहीं पे बात करें कीमत की तो आपको ये गाड़ी मिल जाती है पाँच लाख पचास हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है और जाती है छः लाख तैंतालीस हज़ार रुपये तक। तो चलिए अब बात करते हैं लास्ट गाड़ी की, यानी कि गाड़ी नंबर पाँच की। तो आपकी आती है नंबर पाँच पर tata intra V ten B S six. इस गाड़ी को भी लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। ये गाड़ी आपको डीजल वेरिएंट में मिलती है। इस गाड़ी में आपको इंजन मिलता है टू सिलेंडर 800 सीसी का direct injection diesel B S six engine.
अगर बात करें गियर बॉक्स की तो आपको मिलता है टाटा इंट्रा वी टेन में five speed manual gear box. Mileage की बात करें तो आपको मिलता है सत्रह के एम पी एल का माइलेज मिल जाता है। वहीं पे लोड बॉडी की लंबाई चौड़ाई की बात करें तो आपको मिल जाती है लंबाई आठ फीट दो इंच की और चौड़ाई मिल जाती है पाँच फीट तीन इंच की। इस गाड़ी में आपको पेलोड मिल जाता है एक हज़ार के जी का। वहीं पे कीमत की बात करें तो आपको इसमें Tata Intra V ten B S six की कीमत स्टार्ट होती है छः लाख बत्तीस हज़ार रुपये से और जाती है छः लाख बावन हज़ार रुपये तक। तो ये था छोटा सा video top five most popular mini truck के बारे में। तो कैसा लगा आपको कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।